Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. Guys, EPFO, AOEO and apfc दोनों के अंदर जो industrial relations and labour laws का टॉपिक है उससे रिलेटेड ये प्लेलिस्ट हमारी चल रही है। प्रीवियसली एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो बच्चे पूछ रहे हैं कि सर वो प्लेलिस्ट जो आज से एक साल पहले बनी थी वो वैलिड है क्या, वो इम्पोर्टेंट है क्या? वो भी इक्वली इम्पोर्टेंट है। जो टॉपिक्स उस प्लेलिस्ट के अंदर हैं उनको भी ज़रूर कवर करें। अराउंड 45 वीडियोस उस प्लेलिस्ट के अंदर है, वो सारे लेक्चर्स को ज़रूर देखें एंड ये जो न्यू लेक्चर्स चल रहे हैं इनको भी गो थ्रू करें, एक कॉम्प्रिहेंसिव प्रिपरेशन हो जाएगी। दूसरी चीज़ बच्चे पूछ रहे हैं कि सर ये यूट्यूब के ऊपर आप जो लेक्चर डाल रहे हो क्या ये सफिशिएंट है? तो ये बेटा 100% सफिशिएंट है, ठीक है। जो भी आपके लेक्चर्स डल रहे हैं industrial relations labour law के वो 100% सफिशिएंट है। बच्चे पूछते हैं कि सर कोई कोर्स लेकर के आओगे क्या पेड, क्योंकि एक डाउट रहता है ना दिमाग में कि सर पेड कोर्स आएगा तो आप जो लेक्चर्स डाल रहे हो वो नहीं डालोगे। ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई पेड कोर्स नहीं है industrial relations and labour laws का। एमसीक्यू कोर्स है, अगर आप एमसीक्यूज प्रैक्टिस करना चाहते हो वो अलग चीज़ है, लेकिन जैसे ही इसके ऊपर हमारे लेक्चर्स जो डल रहे हैं वो डलते रहेंगे, उसके अंदर कोई भी इशू नहीं है। Okay, so do not worry about that. जो डलेगा वो यूट्यूब के ऊपर डलेगा एंड 100% सफिशिएंट होगा। आज जो हमें टॉपिक कवर करना है रिकॉग्निशन ऑफ Trade Unions का टॉपिक हम कवर करेंगे। सबसे पहले तो हम समझेंगे कि रिकॉग्निशन ऑफ Trade Unions का मीनिंग क्या होता है। ओके, उसके बाद देखेंगे कि रिकॉग्निशन के अंदर सब क्या प्रोविजंस आ जाते हैं। Alright, before going into that, जैसे कि मैंने आपको बताया ये एमसीक्यू Courses हैं जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो आप इन MCQ Courses को एक्सप्लोर कर सकते हो। साथ ही साथ हमारा जो यूट्यूब पीडीएफ फाइल्स है, जितने भी लेक्चर्स होते हैं उसकी पीडीएफ फाइल आपको मिल जाती है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में होता है, ठीक है। So you can explore that also. Course अगर आप ले रहे हो तो upsc EPFO अगर आप कोड यूज करोगे तो आपको 50% ऑफ भी मिल जाएगा, ठीक है। Let us quickly come to the recognition of trade union. So ये एक बड़ी पुरानी मूवी आई थी अनिल कपूर की, उस टाइम पर ये अनिल कपूर जो है वो ट्रेड यूनियन के लीडर हुआ करते थे उस मूवी में, ठीक है। तो basically recognition of trade union होता क्या है, सब मीनिंग क्या है रिकॉग्निशन ऑफ ट्रेड यूनियन का? तो अगर हम इसको लिटरली समझने की कोशिश करते हैं तो हम इसको ऐसे समझ सकते हैं कि यार एक ट्रेड यूनियन को आप एक रिकॉग्निशन दे रहे हो कि हाँ भाई you are the trade union, you are representing employees. Okay, तो बेसिकली वही मीनिंग है। तो रिकॉग्निशन ऑफ Trade Unions को डिफाइन किया था इंडिया के अंदर royal commission of labour in India 1931 में। उन्होंने क्या बोला कि जब हम बोलते हैं ना term recognition of trade union या रिकॉग्निशन जो हम टर्म यूज करते हैं, तो इसके अंदर क्या मतलब होता है इसका कि जो एम्प्लॉयर है, जो ओनर है, वो रिकॉग्नाइज करता है एक ट्रेड यूनियन के राइट्स को टू नेगोशिएट विद हिम कि हाँ जी ये पर्टिकुलर ट्रेड यूनियन है, ठीक है, ये इस ट्रेड यूनियन है, इसके अंदर वेरियस वर्कर्स जो है मेंबर्स हैं, और ट्रेड यूनियन जो है वो वर्कर्स के बिहाफ के ऊपर एम्प्लॉयर के साथ नेगोशिएट कर सकती है।
ठीक है, चाहे वो एक इंडिविजुअल वर्कर का इंटरेस्ट हो या फिर मल्टीपल वर्कर्स का कॉमन इंटरेस्ट हो। बेसिकली एम्प्लॉयर जब रिकॉग्नाइज करेगा कि हाँ भाई तब मैं, तुम मुझसे आकर के बात कर सकते हो, ट्रेड यूनियन के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं या ऑफिस बियरर्स हैं, वो उनको रिकॉग्नाइज करेगा कि ये पर्टिकुलर यूनियन जो है वो वर्कर्स के राइट्स को रिप्रेजेंट करती है या वर्कर्स को रिप्रेजेंट करती है और उनके साथ मिलकर के बैठ करके काम करने को तैयार होगा, तभी तो ट्रेड यूनियन फॉर्मेशन का बेनिफिट होगा। ट्रेड यूनियन इसीलिए तो बनती है। अब अगर कोई एम्प्लॉयर रिकॉग्नाइज ही नहीं करेगा ट्रेड यूनियन को तो डेफिनेटली फिर वो बार्गेनिंग वाला प्रोसेस ही नहीं होगा। तो यहाँ पर मेन देखो जो ऑब्जेक्टिव होता है ट्रेड यूनियन का वो तभी फुलफिल होगा जब एक ट्रेड यूनियन को रिकॉग्नाइज किया जाएगा। ठीक है, ठीक है जी, क्योंकि ट्रेड यूनियन का ऑब्जेक्टिव क्या होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि भाई नेगोशिएशन करना है एम्प्लॉयर के साथ, बार्गेनिंग करना है एम्प्लॉयर के साथ या मैनेजमेंट के साथ वेरियस चीजों से रिलेटेड, चाहे वो एम्प्लॉयमेंट की टर्म्स एंड कंडीशन है। अब कलेक्टिव बार्गेनिंग पॉसिबल ही तब है जब एम्प्लॉयर किसी ट्रेड यूनियन को रिकॉग्नाइज करेगा एज बार्गेनिंग एजेंट, तभी तो लोग टेबल पे बैठेंगे, नहीं तो टेबल पे एक टेबल एक कुर्सी पर एम्प्लॉयर बैठा है, दूसरी चेयर पर कौन बैठेगा, एम्प्लॉय का रिप्रेजेंटेटिव। और एम्प्लॉय का रिप्रेजेंटेटिव तो तभी बैठेगा ना जब एम्प्लॉयर रिकॉग्नाइज करेगा कि हाँ भाई ये बंदा एम्प्लॉयज को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, अब इंडिया के अंदर एक प्रॉब्लम क्या है, एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम जो शुरू से रही है, इंडिपेंडेंस के बाद भी जो कंटिन्यूड रही है, वो ये है कि हिंदुस्तान में कोई भी ऐसा सेंट्रल लेजिस्लेशन या केंद्र सरकार ने ऐसा कोई कानून नहीं बनाया हुआ जिसमें ट्रेड यूनियंस को रिकॉग्नाइज करने का प्रोविजन हो। ठीक है जी, कि इस वे में एक एम्प्लॉयर जो है एक ट्रेड यूनियन को एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर या एक इंडस्ट्री के अंदर एक एम्प्लॉयर इस वे में ट्रेड यूनियन को रिकॉग्नाइज करेगा और फिर जो ट्रेड यूनियन रिकॉग्नाइज हो गई वो बेसिकली बार्गेनिंग करेगी। ठीक है, वो टेबल पर बैठेगी एम्प्लॉयर के साथ कलेक्टिव बार्गेनिंग और नेगोशिएशन पर्पस के लिए। वो एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। ठीक है, ट्रेड यूनियंस तो बहुत सारी हैं, लेकिन एक, एक माउथ तो चाहिए ना, एक मुंह तो चाहिए ना जो अल्टीमेटली एम्प्लॉयर से जाकर के वर्कर के लिए बात करेगा, तो वो रिकॉग्निशन ऑफ ट्रेड यूनियंस होता है। अब देखो सेंट्रल गवर्नमेंट, जैसे कि मैंने आपको बताया लेजिस्लेशन नहीं बन पाया, बहुत ट्राई किया सेंट्रल गवर्नमेंट ने। 1947 में ट्रेड यूनियन अमेंडमेंट एक्ट 1947 जो है ये लेकर के आए, उसके बाद ट्रेड यूनियन के लिए बिल्स लेकर के आए, ट्रेड यूनियन बिल 1978 और 1988 में। Okay, but they failed to bring into the recognition of trade union aspect, क्योंकि इसके अंदर एक मेजर रीजन ये भी था क्योंकि जो पार्टी थी ना पावर में वो इसके एक तरह से अगेंस्ट थी रिकॉग्निशन ऑफ ट्रेड यूनियंस के। Okay, and that is why ये कभी भी एक तरीके से कामयाब हो ही नहीं पाया। कुछ स्टेट्स ने अपनी स्टेट्स के अंदर लेजिस्लेशन लेकर के आए रिकॉग्निशन से रिलेटेड, जैसे महाराष्ट्र, गुजरात, एमपी, राजस्थान, वेस्ट बंगाल, आंध्र प्रदेश जैसी जो स्टेट्स हैं। उसके अलावा बाकी की जो स्टेट्स हैं बिहार और उड़ीसा को छोड़ करके, उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक सिक्सटीन्थ सेशन हुआ था इंडियन लेबर कॉन्फ्रेंस का 1958 में, इसके अंदर एक कोड ऑफ डिसिप्लिन अडॉप्ट किया गया था।
ठीक है, उसके अंदर बेसिकली प्रोसीजर लिखा था कि किस प्रोसीजर से एक ट्रेड यूनियन को रिकॉग्नाइज करना है। ऑलराइट, तो ज्यादातर स्टेट्स जो हैं वो इस कोड ऑफ डिसिप्लिन को ही फॉलो कर रही हैं। तो इस कोड ऑफ डिसिप्लिन के अंदर क्या था, ब्रीफली देखो तो क्राइटेरिया क्या था कोड ऑफ डिसिप्लिन के अंदर। क्राइटेरिया क्या था कि देखो जिस इंडस्ट्री के अंदर या जिस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक से ज्यादा यूनियन है, ठीक है, प्रॉब्लम ही वहां पर आनी है जहां पर एक से ज्यादा यूनियन है, क्योंकि जहां पर इकलौती यूनियन है तो वहां पर तो एम्प्लॉयर सिंपली उसी यूनियन को रिकॉग्नाइज कर लेगा कि हाँ भाई दिस इज द यूनियन और इसके साथ मुझे बार्गेनिंग करनी है। अब प्रॉब्लम सबसे ज्यादा रिकॉग्निशन में वहां पर आएगी जहां पर एक से ज्यादा यूनियन है। तो वहां पर क्या किया जाएगा, कोड क्या कहता है कि ऐसी यूनियन, ठीक है, जो एटलीस्ट एक साल से फंक्शनिंग में है, ठीक है, एक साल से कम से कम फंक्शनिंग में है, रजिस्ट्रेशन होने के बाद कम से कम एक साल के लिए फंक्शनिंग में है, और जब मेंबरशिप होनी चाहिए यूनियन की, कम से कम उस इंडस्ट्री एस्टेब्लिशमेंट के, उस कंपनी के 15% वर्कर उसके मेंबर होने चाहिए। यानी कि अगर 100 वर्कर काम कर रहे हैं तो 15 कम से कम उस यूनियन के मेंबर होने चाहिए। और मेंबरशिप भी कैसे काउंट होगी, तो ये कोड ऑफ डिसिप्लिन क्या बोलता है, मेंबरशिप सिर्फ उनकी काउंट होगी जिन्होंने अपनी सब्सक्रिप्शन पे की है for at least 3 months during the period of 6 months. यानी कि पिछले 6 महीने में, पिछले 6 महीने में, आज से पिछले 6 महीने में अगर 3 महीने की एटलीस्ट जिन्होंने सब्सक्रिप्शन पे की है सिर्फ उनकी मेंबरशिप काउंट होगी, बाकियों की मेंबरशिप नहीं काउंट होगी। ओके जी, उसके अलावा एक तो हो गया कि, अ, रिप्रेजेंटेटिव या recognised trade union of a particular organisation, एक सिंगल कंपनी, एक सिंगल ऑर्गेनाइजेशन की। एक होता है रिकॉग्निशन या representation of a complete industry, कि भाई एक कोई लोकल एरिया है, एक शहर है, एक सिटी है, उस सिटी के अंदर, अ, एक पर्टिकुलर इंडस्ट्री है पूरी की पूरी, फॉर एग्जांपल स्टील इंडस्ट्री है, और कोई ट्रेड यूनियन है जो इस स्टील इंडस्ट्री को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, not a single organisation but पूरी की पूरी स्टील इंडस्ट्री को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ऐसे केस में जो इंडस्ट्री की रिप्रेजेंटेटिव ट्रेड यूनियंस हैं उनको रिकॉग्निशन कैसे मिलेगा, अगर कम से कम 25% वर्कर्स उनके मेंबर हैं, ठीक है, उस पूरे एरिया में स्टील इंडस्ट्री में जितने वर्कर्स काम कर रहे हैं अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशंस में, तो उनका टोटल का 25% उसके पास मेंबरशिप होनी चाहिए, तब उसको रिकॉग्नाइज्ड ट्रेड यूनियन का स्टेटस मिलेगा। ओके, एक बार अगर किसी ट्रेड यूनियन को रिकॉग्निशन मिल जाता है, कोड ऑफ डिसिप्लिन एक सिक्योरिटी भी प्रोवाइड कर रहा है ताकि एम्प्लॉयर ऐसा ना हो ना कि एम्प्लॉयर ने एक पर्टिकुलर ट्रेड यूनियन को रिकॉग्नाइज कर लिया, लेकिन एम्प्लॉयर को ऐसा लगा कि यार ये ट्रेड यूनियन जो है it is becoming difficult to handle, क्योंकि ये वर्कर्स का बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग, अ, वे में नेगोशिएशन कर रही है, तो एम्प्लॉयर तो चाहेगा कि वो एक सॉफ्ट ट्रेड यूनियन को रिकॉग्नाइज करे जिससे वो अपनी इजीली बातें मनवा सके। तो ऐसा ना हो, इसीलिए कोड ऑफ डिसिप्लिन ने क्या बोला कि अगर आपने एक बार ट्रेड यूनियन को किसी को रिकॉग्नाइज कर लिया तो आप 2 साल तक के लिए उसकी पोजीशन को चेंज नहीं कर सकते। You can not change its position for a period of 2 years. Okay, अब अगर सेवरल यूनियंस हैं एक इंडस्ट्री या एस्टैब्लिशमेंट में, तो जिसके पास लार्जेस्ट मेंबरशिप होगी वो रिकॉग्नाइज हो जाएगी, क्योंकि ऐसा हो सकता है ना कि अब सेवरल यूनियंस है, दो यूनियंस है, तीन यूनियंस है और वो सारी कंडीशन फुलफिल कर रही हैं, ठीक है, एक साल वाली कंडीशन भी फुलफिल कर रही है, पंद्रह परसेंट वर्कर्स वाली फुलफिल कर रही है, सब कंडीशंस फुलफिल होगी, तो किसको चुनोगे? तो उसको चुनोगे जिसकी सबसे ज्यादा मेंबरशिप है, ठीक है। उसके बाद ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस पॉइंट में क्या बोला कि देखो एक इंडस्ट्री की रिप्रेजेंटेटिव यूनियन आ गई, पहले पॉइंट को रीड करने पे ध्यान मत देना, मेरी बात सुनने पर ध्यान देना। एक इंडस्ट्री की रिप्रेजेंटेटिव यूनियन आ गई और आपने उसको रिकॉग्नाइज भी कर लिया, ठीक है। ये क्या है, ये पूरी की पूरी इंडस्ट्री की है, जैसे मैंने एग्जांपल लिया स्टील इंडस्ट्री। अब उसी स्टील इंडस्ट्री में उस एरिया में एक एक्स वाई जेड लिमिटेड करके एक स्टील की फैक्ट्री है, ठीक है। अब इस स्टील की फैक्ट्री में इसकी एक ट्रेड यूनियन है, इस्टेब्लिशमेंट की एक ट्रेड यूनियन है, ओके। अब ये जो इस्टेब्लिशमेंट की ट्रेड यूनियन है इसकी बड़ी मेजर मेंबरशिप है, इस इस्टेब्लिशमेंट के 50% से ज्यादा वर्कर, 50% और मोर वर्कर्स इसके मेंबर हैं, ठीक है। तो बेसिकली यहां पर क्या बोलता है कि देखो अब एक इंडस्ट्री की तो रिप्रेजेंटेटिव यूनियन है, एक रिकॉग्नाइज्ड यूनियन है, बट ये जो इस एक्स वाई जेड के अंदर ट्रेड यूनियन है, क्या फिर ये नहीं नेगोशिएशन कर सकती, क्या ये टेबल पर नहीं बैठेगी, ठीक है। तो इस केस में क्या बोलता है कि ऐसी ट्रेड यूनियन एक एस्टैब्लिशमेंट के अंदर जो ट्रेड यूनियन है जो उस एस्टैब्लिशमेंट के वर्कर्स को रिप्रेजेंट कर रही है, वो उसके पास भी पूरा अधिकार है कि वो मैटर्स के साथ डील करे, स्पेशली वो मैटर्स जो उस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन को इफेक्ट कर रहे हैं, जो उस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर्स की ग्रीवियंसेस को इफेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि अगर आपने एक पूरी इंडस्ट्री के लिए एक यूनियन को रिकॉग्नाइज कर लिया तो जो इंडिविजुअल ऑर्गेनाइजेशंस की ट्रेड यूनियंस हैं वो अपनी वैल्यू बिल्कुल उनकी खत्म ही हो जाएगी, ऐसा नहीं होगा, ओके। पीडीएफ डाउनलोड करके आप पॉइंट्स जो है वो रीड कर सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है जी, अब रिकॉग्निशन के लिए मेथड्स क्या अडॉप्ट किए जाएंगे। ये तो हमने ये देख लिया ना कि रिकॉग्निशन जो है वो देनी है हमको, ओके। कोड देख लिया कि रिकॉग्निशन किस तरीके से होता है। उसके बाद जनरल मेथड्स क्या है रिकॉग्निशन के, एक हो गया इलेक्शन बाय सीक्रेट बैलेट, फिर आ जाता है चेक ऑफ मेथड, और तीसरा है verification of union membership. Briefly समझते हैं ये होता क्या। Election of system secret ballot क्या होता है? सीक्रेट बैलेट आप जानते हो इंडिया के अंदर जो पॉलिटिकल पार्टीज में हम देखते हैं सरकारें चुनी जाती हैं वो इसी तरीके से इलेक्शन होता है, ठीक है। सीक्रेट बैलेट में क्या होता है, आप चिट्ठी के ऊपर नाम लिख करके डब्बे में डालोगे, ठीक है, सीक्रेटली, किसी को नहीं बताओगे आपने किसका नाम लिखा, ठीक है। तो जो भी वर्कर्स हैं इंडस्ट्रियल एस्टैब्लिशमेंट के अंदर वो अपनी ट्रेड यूनियन के लिए वोट करेंगे, ठीक है, जो भी उनको ट्रेड यूनियन पसंद होगी उसके लिए वोट वो सीक्रेट बैलेट वे में डालेंगे। और ये जो इलेक्शंस कंडक्ट करता है बाय सीक्रेट बैलेट, ये रजिस्ट्रार ऑफ यूनियंस कंडक्ट करता है ताकि एक न्यूट्रलिटी बनी रहे, ठीक है जी। उसके बाद क्या होगा, जो भी यूनियन चुनी जाएगी उसको रिकॉग्निशन स्टेटस दे दिया जाएगा मिनिमम दो सालों के लिए। उड़ीसा के अंदर सीक्रेट बैलेट मेथड को ही फॉलो किया जाता है।
चेक ऑफ मेथड क्या हो गया? अब कई इंडस्ट्रीज के अंदर क्या होता है ना, कई ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर क्या होता है, जहां पर ट्रेड यूनियन होती है वहां पर जो ट्रेड यूनियन होती है ना वो एम्प्लॉयर को क्या बोल देगी, वो एम्प्लॉयर को जाकर के बोलेगी कि यार देख तू हर महीने तनख्वाह देता है वर्कर्स की, ठीक है, अब वर्कर्स को तू पहले सैलरी देगा, उसके बाद वर्कर्स आकर के हमें हमारी ट्रेड यूनियन की सब्सक्रिप्शन फीस देंगे, ठीक है, तो वो वर्कर के लिए भी काम बढ़ जाएगा। ओके, तो उससे अच्छा तू क्या कर, तू एज एन एम्प्लॉयर हम तेरे को ऑथराइज देते हैं कि जो जो वर्कर हमारी ट्रेड यूनियन का मेंबर है, हम तुझे एक लिस्ट दे देंगे कि ये हमारी ट्रेड यूनियन के मेंबर्स हैं, तू हर उस वर्कर की जो हमारी ट्रेड यूनियन का मेंबर है उसकी जो सब्सक्रिप्शन फीस है, जो मेंबरशिप फीस है, वो तू उसकी सैलरी में से डिडक्ट करके उसको सैलरी दे दे, और जो तू डिडक्ट कर रहा है ना वो हमको दे दियो। सीधी सी बात ये हुई ना, तो बेसिकली एक तरह से एम्प्लॉयर को ऑथराइजेशन दे दी या रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी कि जो हमारे मेंबर्स हैं उसकी तनख्वाह में से तू हमारी मेंबरशिप फीस काट ले और उसके बाद उसको तनख्वाह दे, और जो मेंबरशिप फीस तू काटेगा वो हमें दे दियो। ओके क्लियर, ये हो गया। अब इसके अंदर क्या हो गया, एम्प्लॉयर के पास एक पूरी की पूरी लिस्ट आ गई। एम्प्लॉयर को आइडिया लग गया ना कि हाँ यार अगर मेरे पास सौ वर्कर हैं तो उसके पास, उसको पता है कि वो कितने वर्कर्स की सैलरी में से मेंबरशिप फीस काट रहा है किस पर्टिकुलर ट्रेड यूनियन के, तो उसको पता लग जाएगा कि हाँ यार इस ट्रेड यूनियन के इतने मेंबर हैं, इस ट्रेड यूनियन के इतने मेंबर हैं, और जिस भी ट्रेड यूनियन के मेंबर ज्यादा होंगे वो उसको रिकॉग्नाइज कर लेगा as a bargaining agent on behalf of the workers. ये हो गया चेक ऑफ मेथड। तीसरा हो जाता है वेरिफिकेशन ऑफ यूनियन मेंबरशिप। इसको इंडिया में सबसे ज्यादा फॉलो किया जाता है और सबसे ज्यादा धोखेबाजी भी इसी के अंदर होती है। इसके अंदर बेसिकली क्या होता है, एक ऑर्गेनाइजेशन को अपॉइंट किया जाता है, ऑफिशियल ऑर्गेनाइजेशन को सरकार उसको अपॉइंट करेगी, और इस ऑर्गेनाइजेशन का काम होगा कि ये यूनियंस की स्ट्रेंथ को असर्टन करे। अब ये ऑर्गेनाइजेशन यूनियंस की स्ट्रेंथ को कैसे असर्टन करेगी, ये क्या करेगी, ये हर ऑर्गेनाइजेशन में जाएगी और ताकि वहां पर एक यूनियन को रिकॉग्नाइज किया जा सके वहां पर हर यूनियन को स्क्रूटिनाइज करेगी, ठीक है। जो भी ट्रेड यूनियन वो क्लेम करेंगे कि हाँ ये, ये हमारे मेंबर हैं, तो वो चेक करेगी कि हाँ ये मेंबर्स के नाम लिस्ट में लिखे हुए हैं, एंड फिर चेक करेगी कि ओरिजिनली वो मेंबर्स प्रेजेंट हैं और वो इसके मेंबर हैं या नहीं है। फीस बुक देखेगी कि भाई कितनी फीस आई है इनके पास, मेंबरशिप के रिकॉर्ड्स, अकाउंट बुक्स, इस सबसे वो चेक कर लेगी कि किसकी मेंबरशिप कितनी ज्यादा है। इंडिया के अंदर सबसे ज्यादा फॉलो होता है। और अगर आप वेस्टर्न कंट्रीज में देखोगे, वेस्टर्न कंट्रीज में सबसे ज्यादा फॉलो होता है सीक्रेट बैलेट, क्योंकि वो मोस्ट सेफ, मोस्ट सिक्योर और मोस्ट डेमोक्रेटिक वे है। और इंडिया के अंदर भी हजारों बार, जितनी बार कोई कमेटी बनी है या एक्सपर्ट ग्रुप बैठा है, उन्होंने सबने बोला है कि सीक्रेट कमेटी को, सीक्रेट बैलेट से ही रिकॉग्निशन होनी चाहिए। लेकिन इंडिया में अभी भी इस मेथड को फॉलो किया जाता है और ये सबसे ज्यादा अनरिलायबल मेथड है, क्योंकि इसके अंदर धोखेबाजी बहुत हो सकती है। अब आप अकाउंट बुक्स से चेक कर रहे हो, मेंबरशिप फीस बुक से चेक कर रहे हो, ट्रेड यूनियंस क्या करते हैं ना, वो नकली मेंबर दिखा करके मेंबर फीस बुक दिखा देते हैं कि देखो हमारे पास तो इतने लोगों की फीस आई है, ठीक है, डुप्लीकेट मेंबर्स, अनरियल मेंबर्स को शो कर देते हैं। इसीलिए इसको अच्छा कंसीडर नहीं किया जाता और सीक्रेट बैलेट्स को ही एक अच्छा मेथड कंसीडर किया जाता है। अब देखो कोड ऑफ डिसिप्लिन के अंदर एक कमी क्या रह गई, जो 1958 जो कह रहा है कि रिकॉग्निशन करो, वो कोई मेथड नहीं स्पेसिफाई कर रहा मेंबर वेरिफिकेशन के लिए। लेकिन जो first national commission on labour बना था, इसने क्या रिकमेंड किया कि सीक्रेट बैलेट मेथड को फॉलो करो, स्पेशली उन, अ, अंडरटेकिंग्स में जहां पर 100 या 100 से ज्यादा वर्कर्स हैं, या जहां पर कैपिटल जो है, जो इन्वेस्टेड कैपिटल है वो एक पर्टिकुलर अमाउंट से ज्यादा है। सेकंड नेशनल कमीशन ने भी यही सजेस्ट किया कि जो भी नेगोशिएटिंग एजेंट है या नेगोशिएटिंग यूनियन है वो चेक ऑफ सिस्टम से हो, वेरिफिकेशन सिस्टम से ना हो, क्योंकि वेरिफिकेशन सिस्टम में सबसे ज्यादा धोखेबाजी है। सेकंड, अ, नेशनल कमीशन ने बोला कि किससे करो, चेक ऑफ सिस्टम से करो। पहले वाले ने किससे बोला कि सीक्रेट बैलेट से करो, और सेकंड नेशनल कमीशन ने बोला कि जहां पर 300 से ज्यादा वर्कर्स हैं वहां पर चेक ऑफ सिस्टम का यूज करो, और जहां पर 300 से कम वर्कर्स हैं वहां पर क्या होना चाहिए, वहां पर सीक्रेट बैलेट होना चाहिए। तो जो वेरिफिकेशन मेथड है जो इंडिया के अंदर मेनली फॉलो किया जाता है, उसको first national commission, second national commission दोनों ने उसको कंप्लीटली जो है डिनाई किया है। इनफैक्ट एक केस आया था FCI staff union versus FCI का, 3 जज बेंच था सुप्रीम कोर्ट का, इसमें बैठा। उस सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट ने भी क्या बोला कि जो आपको रिप्रेजेंटेटिव या ट्रेड यूनियन को रिकॉग्नाइज करना है ना, तो उसके लिए सीक्रेट बैलेट सिस्टम को अडॉप्ट किया जाए। सो सीक्रेट बैलेट सिस्टम जो है ये मोस्ट प्रोडक्टिव और मोस्ट एफिशिएंट सिस्टम इसको कंसीडर किया जाता है for the recognition of trade union guys. Okay, लेकिन अभी तक इसके अंदर बहुत सारी कंफ्यूजन है, ये इंडिविजुअल स्टेट्स के प्रोसेस के ऊपर चल रहा है। And with this we are done with recognition of trade unions. Recognition से रिलेटेड सफिशिएंट मटेरियल आपके पास आ गया है। इसके अलावा आपको रिकॉग्निशन ऑफ Trade Unions में इंडिविजुअल स्टेट्स के एक्ट्स के अंदर घुसने की जरूरत नहीं है, उसमें से सवाल आने के चांसेस बहुत बहुत मिनिमल है। Okay, with this will end the lecture. PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, you just have to pay 99 rupees for this. And कोई भी डाउट हो you can comment, WhatsApp, mail, Telegram, कुछ भी कर सकते हो। And will see you in the next class. Do subscribe the channel guys. See you.